नमस्कार, आपका मेरे चैनल अर्थात में स्वागत है। परती परिकथा का छठा भाग। किसी का माथा थिर नहीं, गांव के एक एक आदमी का माथा चकरा रहा है। सर्वे का चक्कर पिछले डेढ़ साल से लट्टू की तरह हर एक आदमी को नचा रहा है। बीच में जो लकड़ा लड़खड़ा कर गिरते हैं, फिर डोरी में लपेट कर उन्हें फेंका जाता है। नाचते लट्टू जैसे गांव के लोग माथा थिर कैसे रहे। रोशन बिस्वा गांव का सबसे बड़ा महाजन है आजकल। जमीन कम थी, लेकिन इस सर्वे में वह भी पूरी हो गई। बंधकी सूद रेहन जमीन के अलावा कवाला बनकर बहुत सी जमीन खरीदी है। सारे गांव में बस रोशन बिस्वा ही एक है जिसकी जमीन पर एक भी तनाजा नहीं पड़ा। असल में उसके पास जितनी जमीन थी सब रेहन और बंध की। उस पर तनाजा देने से क्या फायदा। सर्वे के समय हजार बारह सौ रुपया हमेशा घर में मौजूद रखने के लिए जमीन वालों ने रोशन बिस्वा से रुपया मांगा। बिस्वा ने सबको एक ही जवाब दिया, जमीन बंधकी कौन लेता है आजकल, जेबर लाइए, नहीं तो जमीन फरोख्तनामा लिख दीजिए। तीन सौ बीघे जमीन खरीदी है उसने, रोज कर्ज लेने वालों की भीड़ लगी रहती है। रोशन बिस्वा का सिर भी चकराया हुआ है। नट्टिन टोली की गेंदाबाई के घर बारह बजे रात तक वह गुल रोगन मालिश करवाता है। फिर भी क्या करे बेचारा रोशन बिस्वा, घरवाली दगा देकर दस साल पहले ही चली गई। गेंदाबाई के घर न जाए तो क्या करे माथा चकराने पर। जवान बेटा पतोहू घर में है तो इससे क्या, बेटा को नालायक कहता है हमेशा। जब बात करेगा अपने बेटे से तो साले से शुरू कर हरामजादा पर शेष करेगा। आज लड़के ने मुंह पर जवाब दे दिया है उल्टा कर, मैं आपका साला हूं, मैं हरामजादा हूं। आप क्या हुए तब, विचार कर देखिए। रोशन बिस्वा जूता उठाकर मारने दौड़ा तो भाग गया। आधी रात बीत रही है, लौट कर नहीं आया है। बिस्वा ने अपने नौकर को पुकार कर कहा, रे संगमा, डेरा में पूछ क्या लेलू बाबू लौटे हैं कि नहीं। रोशन बिस्वा को अब अपने इकलौते लड़के के लिए जरा भी दिल में मोह नहीं। उसने अपने लड़के को अच्छे नाम से रोशन पोषण बिस्वा कहकर कभी नहीं पुकारा। गुस्साने पर केलुआ या लेल बकलेल, खुश रहने पर लेलू बाबू। अब तो एक माशा भर भी स्नेह नहीं रह गया है बेटे के लिए। लेकिन बेचारी पतोहू का क्या दोष, माथा चकरा रहा है रोशन बिस्वा का। बेटी बेटा घर में नहीं है, घर छोड़कर वह गेंदाबाई के यहाँ कैसे जाए आज रात।
वीरभद्र बाबू और लुत्तो आस पास नाचते हुए एक ही गति से घूमते हुए दो लट्टू। परानपुर स्टेट के भैगमान हैं वीरभद्र बाबू। सबसे बड़े बलभद्र, तब वीरभद्र और सबसे छोटा शिवभद्र। शिवेंद्र मिश्र के मरने के बाद जमींदारी का कामकाज संभालने के लिए बहुत लोग आए। शिवेंद्र मिश्र की विधवा ने धीरे धीरे सबको विदा किया। रह गए एक आदमी दूर के रिश्ते के नंदोई पंडित सुखन चौधरी। पंडित सुखन चौधरी ने दस साल मैनेजरी की, किंतु मुसम्मात ने कभी उन पर विश्वास नहीं किया। सुखन चौधरी ने से ज़्यादा भरोसा करती मुंशी जलधारी दास पर। एक बार इलाके में खजाना वसूली के समय गए, तीस हजार रुपए वसूल हुए। मुंशी जलधारी लाल दास दूर इलाके में गया था। सुखन चौधरी ने हिसाब दिया दस हजार का। दूसरे दिन मुंशी जब इलाके से लौटा तो उसने कहा, तीस हजार रुपये से एक पाई कम नहीं, बल्कि तीन सौ पच्चीस रुपये तीन आने ज़्यादा, तीस हजार तीन सौ पच्चीस रुपये तीन आने। और तब एक भी सफाई नहीं सुनी मुसम्मात ने। बोली, ठीक है, रुपया लौटाने की जरूरत नहीं है, जो पेट में गया उसे वमन नहीं कराऊंगी, लेकिन भले आदमी की तरह कल सूरज उगने से पहले हवेली के से बच्चा कच्चा झोली डंडा के साथ निकल जाइए। पखारन सिंह कोई है नहीं, कहाँ गए सब? बलभद्र बाबू कभी नहीं भूलते। गुस्साई बाघिन की तरह भोर होने के पहले कचहरी घर की सीढ़ी पर खड़ी होकर गरजती हुई मलकाइन, मामी मामी, धत, कैसी मामी, पिसाचिन की तरह चिल्लाती हुई जित्तन की माँ, कोई भी नहीं, एक बच्चा भी नहीं रहे मेरी हवेली के अंदर, मेरी चौहद्दी के अंदर से निकाल दे, कोई नहीं मेरे अपने। अरे कैसा नंदोई, मेरे ससुर इतने मूर्ख नहीं थे, उन्होंने बेटी पैदा ही नहीं की, राकस सब कुछ भकोस जाएगा। मेरे जित्तन को कल मार डालता कनेर फूल का बीज खिलाकर यह बलभद्रा। फुसलाकर कहा, बादाम है, काबुली बादाम, सांप के बच्चों को पोस कर यही होता है। मेरा बेटा बादाम नहीं पहचानेगा, काबुली बादाम। निकालो सबको अभी, बेईमानों को। बलभद्र बाबू गर्दन हिलाकर भूलने की चेष्टा करते हैं। बलभद्र बाबू को लगता है अभी अभी तुरंत गाल पर चमाटे पड़े हैं। दुश्मन रे दुश्मन, मेरे लाल को जहर खिला रहा था, तड़ाक तड़ाक। बलभद्र बाबू ने जिस बिरवे को बचपन में ही काट कर साफ कर देना चाहा था, वह आज तक उसकी छाती को जला रहा है। ठीक सर्वे के समय आकर हाजिर हो गया जित्तन। बरसों के बाद गांव आया है, आखिर किस लिए? जमीन बचाने के लिए ही ना। उसकी जमीन एक धूर भी नहीं बचने वाली, एक धूर भी नहीं। बल वीरभद्र, वीरभद्र बाबू, क्या हुआ सा भाई साहब? वीरभद्र बाबू आकर अपने बड़े भाई को संभालते हैं। इतनी रात में क्या हुआ? एक धूर नहीं समझो बीरो, यदि तुम अपने को अपने बाप का बेटा समझते हो तो सुन लो। जैसे भी हो, कांग्रेस के जरिए नहीं हो तो किसी भी पार्टी की मदद से जितन की धूर धूर जमीन तितर बितर करवा देगा, तब समझूंगा बाप का बेटा। मरते समय बाप क्या कहकर गया था? हाँ हाँ याद है, वीरभद्र भूल जाने वाला बेटा नहीं, बाप ने जो कहा था अक्षर अक्षर पालन कर रहा है उसका बेटा, देख लीजिएगा। लुत्तो का बाप कुछ कहकर नहीं मरा है। शिवेंद्र मिश्र का दुलरुआ खवास था, उसका बाप लरेना खवास, नारायण राय दुलारा खवास। विश्वास बात इतना कि सपने में भी उस पर संदेह नहीं करते थे शिवेंद्र मिश्र, किंतु कोठी वाली प्लांटर्स ने उसे खरीद लिया। आखिर विश्वासघाती को अपने मरने से पहले सजा देकर मरे शिवेंद्र मिश्र। लोहे की दगनी आग में तपाकर लाल हुई और लरेना खवास को राम पखारन सिंह ने उठाकर पटक दिया। मुंशी जलधारी तपी हुई लाल दगनी से उसके पीठ पर लिखने लगा, अरे बप्पा, आ ची रे बा रे बा, दगाबाज। कैथी अक्षर में जलधारी लाल ने लिख दिया दगाबाज। इसीलिए आज भी मुंशी जलधारी दास दास मौका पड़ने पर दांत खुजलाकर व्यंग भरी बोली बोलता है। सिर्फ कागज कलम से लिखवा लिखने वाला नहीं, दगनी से देह की चमड़ी पर भी लिखने वाला मुंशी मैं हूं। तब लुत्तो चुपचाप अपने मन की जलन सहने के लिए दांत पर दांत बैठा लेता है। कभी कभी जवाब भी देता है, अच्छी बात, जमाना लौट कर आया है, तुम्हारी पीठ पर भी दगनी से लिखा जाएगा नरक का कीड़ा। किंतु जलधारी लाल बधिर हो जाता है। आह रे बप्पा रे। बैल या भैंस पर नंबर चढ़ाने के लिए जिस तरह पटक कर दागा जाता है, ठीक बैल की तरह गो गो उठा था लुत्तो का बाप। पोखरे के महार पर दूर खड़ी माँ छाती पीटने लगी थी। हाय दैबा रे। लुत्तो माँ का आंचल पकड़कर खड़ा था। डर से वह भी चीख उठा था। माँ उसे गोद में लेकर कलेजे से सटाकर चीखने लगी। माँ की छाती में कान सटाकर लुत्तो ने रोते रोते ही सुना था, धमाधम धमाधम। लगता था माँ की छाती के नीचे सैकड़ों ओखल धान कूटे जा रहे हैं। लुत्तो कभी भूल सकता है? धमाधम धमाधम। दूसरे दिन सुबह को छटपटाकर उसका बाप मर गया। शिवेंद्र मिश्र से पहले मरने के समय शिवेंद्र मिश्र ठठाकर हंसे थे, हा हा, जा साले, जगह ठीक कर रखना, मैं आ रहा हूँ, वहां भी तुमको दगवा दूंगा। यदि लुत्तो भी दागेगा, शिवेंद्र मिश्र की संतान को दागेगा पटक कर। वीरभद्र बाबू ने पुकारा, लुत्तो लुत्तो हो घर में?
आइए आइए, डेरा में ही आइए। मार दिया छक्का, वीरभद्र बाबू ने हंसते हुए लुत्तो के आंगन में प्रवेश किया। लुत्तो की स्त्री ने घूंघट के अंदर से मुस्कुराकर वीरभद्र बाबू को देखा और लुत्तो से कुछ पूछे बिना ही बटलोई उठाकर चाय बनाने चली। लुत्तो ने हंसते हुए कहा, आज एक सेर दूध में दो गिलास चाय बनाओ बिठौली वाली। सुनो, रोशन बिस्वा और गुरुधुज झा ने कहा है, सालिग्राम और हरिवंश छूकर तन मन धन से मदद करेंगे। बिस्वा ने कहा, कहिए तो राह चलते पिटवा दे। मैंने कहा, अभी रहिए, देखा जाएगा। लुत्तो ने चुटकी बजाकर कहा, छक्का हाथ। सुरपति राय सात घाटों का पानी पी चुका है। करबला, रानी डूबी, संझा, गीतवास घाट के आसपास के गांव के पिछले छह महीने से घूम रहा है। बरदिया घाट का फाइल अभी अछूता है, किंतु अधिकांश लोककथाओं में बरदिया घाट की चर्चा है, इसलिए उनका सारी कहानियों को छांट कर अलग रखना आवश्यक है, वेरीफाई करना होगा। गीतवास कोठी के पास रजौड़ गांव के तांती परिवार में उसे कागजात का एक गट्ठर मिला। परिवार की कोई स्त्री गीतवास कोठी की मेड सर्वेंट थी चालीस पचास साल पहले। आश्चर्य, भगवान शक्कर खोरे को शक्कर ही देते हैं। फटे चिटे दिमक मुक्त कागजों में लोकगीत तथा लोक कथा संकलित हैं। कागज के बंडल को खोलते समय सुरपति की देह रोमांचित हो उठती है। कागज के छोटे छोटे पुर्जे को भी वह बड़ी सावधानी से स्पर्श करता है। डियर, फटी हुई चिट्ठी का एक अंश, सिर्फ तीन पंक्तियां पढ़ी जा सकती हैं। डियर ली, तुम्हारे अनुरोध पर इस अंचल में कुछ लोकगीत और परियों की कहानियां भेज रही हूँ, पता नहीं तुम्हारे किसी काम। पत्र लेखिका का हस्ताक्षर अस्पष्ट है, किंतु सुरपति ने ठीक ही पढ़ा है, रोजवुड, मिसेज रोजवुड। 1910, 45 साल पहले इसी अंचल में दुलारी दाई की धारा के कछार पर बसे गांव में ग्राम गीत तथा कथा के लिए उसी के जैसा कोई अन्य प्राणी भी भटका है। यह सोचकर सुरपति के मन में लहरें आती हैं। एक विदेशी महिला की मूर्ति, लहरों से खेलती महिला, मैथिली लोकगीत की एक करुण रागिणी सुरपति के कानों के पास मंडराने रहती है। सखी हे हमर दुखक नहीं और। मिस्टर राय, सुरपति ने देखा स्वयं जित्तन बाबू हाथ में चाय की प्याली लेकर उपस्थित हैं। पलंग पर से उठते हुए सुरपति इतना ही बोल सका, आपने क्यों तकलीफ? बैठिए, आपको रात में मेरी चाय की तारीफ की है सुना है, इसलिए अभी आपको एक स्पेशल टी देने आया हूँ गया। जित्तन बाबू ने बड़ी सतर्कता से चाय की प्याली तिपाई पर रखकर अपनी मुस्कुराहट खोली। पास की कुर्सी पर बैठते हुए बोले, रात में आपकी छींक सुन रहा था, गलती हुई, रात में ही आपको गार्गल के लिए गर्म पानी भेज देना उचित होता। खैर, यह स्पेशल टी है, रॉ टी में लेमन है, पॉल्यूड्रिन है और एक चम्मच रम है। जून की सर्दी मलेरिया की आगमनी समझी जाती है।
वर्षा में कहीं भीगना पड़ा है ना? I know. Surpati ने चाय में पहली चुस्की लेकर कहा, एक देखा, एक अनास्वादित पेय। बाय द वे, आप वैष्णव तो नहीं? सुरपति का न जाने क्यों बंगाल के वैष्णव संप्रदाय की याद आ गई। उसने तुरंत कहा, जी नहीं, मैं मैथिल ब्राह्मण। हम लोग शाक्त हैं मिस्टर राय। शाक्त अतिथियों को कभी निरामिष भोजन हम नहीं देते। सुरपति ने लज्जित होते हुए कहा, वैष्णव शाक्त की बात मैं नहीं जानता। मांस मछली अच्छी नहीं लगती, अंडा खाता हूँ क्योंकि। अच्छा अच्छा, गुड। जित्तन बाबू ने सिगरेट के आगे बढ़ाते हुए कहा। सुरपति ने दोनों हाथ जोड़कर माफी मांगी। जित्तन बाबू जरा अप्रस्तुत हुए, फिर अपने लिए सिगरेट निकालकर बोले, गुड। खिड़की से बाहर तालाब का अंश दिखलाई पड़ता है, कमल के पत्तों से आच्छादित। उत्तर आकाश में उमड़ते हुए काले बादलों ने पूरब की ओर आकर सूरज को ढक लिया है। हवा के हल्के झोंके के पीछे इटलाते हुए बादल परती प्रांतर के प्राणियों के परम प्रिय बादलों पर जित्तन बाबू की आंख गड़ गई थी। दिल बहादुर जलपान का ट्रे ले आया। पर्वतीय भाषा में ही जित्तन बाबू ने कहा, दिल बहादुर चिया दिएर अली राम पखारन सिंह लाए बुलाओता च्यांडे होस होस। दिल बहादुर ने दो बार धीमी आवाज में जवाब दिया और ट्रे रखकर भागा। जित्तन बाबू ने घी में भुना हुआ चूड़ा अपनी प्लेट में लेते हुए कहा, शुरू कीजिए राय जी, अंडा तो आपको अच्छा लगता है। सुरपति चुपचाप मुस्कुराकर जलपान करने लगा। जित्तन बाबू की बातचीत, भोजन, टी सेट, ड्रेसिंग गाउन आदि को गौर से देखने सुनने के बाद सुरपति को बस एक ही शब्द सूझा, रिफाइंड आदमी। राम पखारन सिंह और दिल बहादुर के साथ एक कम उम्र का दुबला पतला गोरा लड़का हाथ में एक कटोरदान लेकर प्रकट हुआ। राम पखारन सिंह ने अपनी लंबी मूछ में बात लटकाकर आंख के कनखी से कुछ कहा। लड़के ने एक बार सुरपति की ओर देखा, फिर कुर्ते के पॉकेट से एक पुर्जा निकालकर जित्तन बाबू के हाथ में दे दिया। कटोरदान चांदी का है, चांदी का है शायद, उस पर खुदे हुए अक्षर घिस गए हैं। सुरपति ने अपनी प्लेट में निगाह झुका ली। जित्तन बाबू पुर्जा पढ़ रहे हैं। पुर्जा पढ़कर जित्तन बाबू ने अपनी लंबी सांस को धीरे धीरे छोड़ा और दिल बहादुर के कटोरदान से कटोरदान खोलने को कहा। केसरिया दूध, दूध में आम का रस डालकर सेवई बनाई गई है। प्रत्येक कटोरे में आम के कतरे हुए चार टुकड़े रखे हुए हैं। सुरपति के से बगैर कुछ पूछे जित्तन बाबू ने एक छोटी कटोरी में सेवई डाल दी। चेक कर देखिए, याद रखने की चीज है, आम पयास। एक चम्मच सेवई मुंह में डालकर कुछ क्षण तक अन्यमनस्क रहे जित्तन बाबू। फिर उस लड़के से पूछा, ताजू अब कैसी है? दवा खाती है ना? ताजमनी कौन होती है तुम्हारी? लड़के ने कोई जवाब नहीं दिया। उसका ध्यान जित्तन बाबू के कॉकर स्पेनियल मीत पर था, जो कटोरदान को सूंघता पीछे पीछे आ गया था।
मीत, जित्तन बाबू ने हल्की झड़की दी। मीत ने अब जित्तन बाबू की ओर देखना शुरू किया। लड़के की जान शासत में थी, वह कठोर दान बंद करता हुआ भागा। सुरपति आंखें मूंद कर सेवई में मिश्रित पदार्थों को पहचानने की चेष्टा कर रहा था। बाहर जोरों की झड़ी शुरू हुई। अब आगे आगे वेगवती हवा और पीछे पीछे जल से लदे बादलों के दल। पखारन सिंह, अब तो आज चन्नी पाट की बुआई नहीं हो सकेगी। मिस्टर राय, माफ कीजिएगा, मैं जरा खेती बाड़ी की बात कर लूं। क्यों? अब तो सोना बंग, लाल मेघ और जापानी पाट के पौधे रोज एक इंच बढ़ेंगे। हाँ, पानी रुकते ही जाकर कोई टोटी वालों से कह देना कलम बाग होकर मवेशी न हाके, कलम बाग होकर डगर नहीं है। अभी तुरंत एक मिनट में तमाशा दिखा देते हैं हम। यही हुक्म तो हम आज पंद्रह दिन से मांगता रहा सरकार। और जित्तन बाबू ने राम पखारन सिंह को चुप करा दिया। ड्राइवर से कहो ट्रैक्टर में मोबिल डाल दे, आज परती की जुताई होगी। परती की जुताई? राम पखारन सिंह के मुंह ने मुंह बाकर आश्चर्य प्रकट किया। परती में का होगा बउआ जी? परती में? परती पर गुलाब की खेती होगी, जित्तन बाबू मुस्कुरा कर बोले। ओ, पखारन सिंह ने गंभीरता से गर्दन हिलाकर कहा, यही बात तो हम हूँ। टिकोजी के नीचे की सेटी पॉट निकालकर प्यालियों में चाय डालते हुए बोले जित्तन बाबू, मिस्टर रॉय, गुलाब की खेती का आइडिया कैसा है? चीनी आप खुद डाल लें। सुरपति ने मुस्कुराने के सिवा कोई जवाब नहीं दिया। राम पखारन सिंह चला गया। जित्तन बाबू ने इतनी देर के बाद पलंग पर तितर बितर कागजों कागजों को देखा। अच्छा, घाट हाकिम, व्हाट्स दिस घाट हाकिम? घाट हाकिम? हाँ, पखारन सिंह ने रात में कहा घाट हाकिम साहब आए हैं। आपको इस इलाके के लोग घाट हाकिम भी कहते हैं? आप इस गांव में एक बार पहले भी आ चुके हैं? जी हाँ, मैं नदियों के घाटों के नाम, घाटों के आसपास के अंचल में प्रचलित लोकगीत, कथा, कहावत। ओहो हो हो, जितन बाबू कलेजा खोलकर ठहाका लगाकर हंसा हंसते हैं। डॉक्टरेट की तैयारी हो रही है, यूं कहिए। हाँ, तो रोज नए डिपार्टमेंट खुलते हैं, नए हाकिम बहाल होते हैं। मैंने समझा घाटों की बंदोबस्ती के लिए कोई हाकिम आए। हो हो, मछली हाकिम, मुर्गा हाकिम, शीशम हाकिम, कितने किस्म के हाकिम आते ही रहते हैं। ओहो, प्रोफेसर शशांक के शिष्य हैं आप? जी हाँ, प्रोफेसर शशांक मेरे अति प्रिय मित्र हैं। तब तो सिर्फ एक रात की मेहमानी से काम नहीं चलेगा, महीनों रहना होगा आपको। आपके सब्जेक्ट से मुझे भी कुछ दिलचस्पी है। अच्छी बात, गुड। सुरपति की आंखें अचरज से चमकने लगी। अच्छी बात है, आप निश्चित होकर अपना काम कीजिए। दिल बहादुर साहब के लिए बरामदे पर कुर्सी डाल दो और इधर कोई हल्ला गुल्ला ना हो।
होश होश सन की। सुरपति ने जित्तन बाबू के बारे में सैकड़ों बार सुन रखी थी। सिनिक या सन की आदत समझकर अब तक उसने जित्तन बाबू से भेंट नहीं की थी। इतना जल्दी कुछ समझ सकना भी संभव नहीं। तब एक बात है, आंखों की पुतलियां अस्वाभाविक ढंग से थरथरा उठती हैं, कुछ क्षण के लिए कहीं खो जाते हैं शायद। बातों का सूत्र ढूंढते हैं, मैं क्या कह रहा था। उम्र अपनी बतलाते हैं पैंतीस साल, स्वास्थ्य की सुंदरता मुखमंडल पर निखरी हुई, बातें भी कोई ऐसी नहीं करते, तब फिर क्यों पागल कहते हैं लोग। इस वीडियो में यहीं तक, सातवें भाग में आगे की कथा सुनेंगे। धन्यवाद।